हे गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में आपको सिखाएंगे कि अगर आप अपने फेसबुक पर मैसेजर और फॉलो का बटन एक साथ लाना चाहते हैं, यानी दोनों बटन एक साथ अपने फेसबुक पेज पर लाना चाहते हैं तो कैसे लाएंगे। तो गाइस आज इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आप अपने फेसबुक पर मैसेजर और फॉलो का बटन एक साथ दोनों कैसे लेके आए। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले अपने फेसबुक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको आज मैं चेक करा देता हूँ कि जो मेरे प्रोफाइल पर फॉलो और मैसेज का बटन जो आना है वो प्रोफाइल पे है या नहीं। तो मैं अपने प्रोफाइल पे जाऊँगा और अपने पेज पे आपको देखिए जहाँ ऐड टू स्टोरी और एडिट प्रोफाइल लिखा हुआ, इस जगह पे आएगा मैसेज का ऑप्शन और इस जगह पे आएगा फॉलो का ऑप्शन। तो गाइस दोनों अभी नहीं है मेरे, तो मैं आपको कैसे आना है, आपको कैसे दोनों बटन लाने हैं, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले थ्री डॉट्स पर, थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है तो आपको क्या करना है, आपको अपनी सेटिंग एंड प्राइवेसी पे जाना है। जैसे आप सेटिंग एंड प्राइवेसी पे जाएंगे, यहाँ दोबारा एक सेटिंग का ऑप्शन नजर आएगा, आपको दोबारा फिर सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे दोबारा सेटिंग में क्लिक करेंगे तो आप इस तरीके से पेज ओपन होगा। अब आपको क्या करना है, आपको नीचे आना है और यहाँ एक ऑप्शन होगा नीचे how profile and find contact you पे क्लिक करेंगे। और गाइस यहाँ फर्स्ट जो ऑप्शन होगा ये वाला, इसको आपको क्या करना है, इस पर ऑन करेंगे और करने के बाद आपको फ्रेंड पर, अगर आपका एवरी वन है तो आपको फ्रेंड पर कर देना है, ठीक है। आप नीचे वाले फ्रेंड पर कर देंगे और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको ये फिर एक नीचे आना है, नीचे एक और ऑप्शन सेटिंग उस पर कर जाना होगा। ये फीचर्स है, इस पर है फॉलोअर्स एंड पब्लिक कॉन्टैक्ट, ठीक है। आपको इस वाले फीचर पर क्या करना होगा, क्लिक करना होगा, ठीक है। मैं एक बार दोबारा यहाँ से जाके कर देता हूँ, ठीक है। फॉलोअर्स एंड पब्लिक कॉन्टैक्ट पर क्लिक करना होगा आपको। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फॉलोअर्स एंड पब्लिक कॉन्टैक्ट, आपको इस तरीके से इंटरफेस नजर आएगा। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ सारे पब्लिक कर देने हैं। पहला वाला ऑप्शन पब्लिक करना है, दूसरा वाला भी ऑप्शन आपको पब्लिक करना है और थर्ड वाला ऑप्शन भी आपको पब्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद जो चौथा ऑप्शन है उसको एवरीवन रखेंगे, ठीक है। और जो पांचवा है उस पर ओनली फ्रेंड रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद आपको क्या यहाँ थ्री डॉट्स होंगे, उन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ व्यू एज का ऑप्शन होगा, आप सिंपली व्यू एज पर क्लिक करना होगा। जैसे आपने व्यू एज पर क्लिक कर दिया गाइस, तो देखिए मेरे फॉलो और मैसेज का बटन आ चुका है। तो इस तरीके से गाइस आप अपने फेसबुक पेज पर फॉलो बटन और मैसेज का बटन एक साथ दोनों ला सकते हैं बड़ा आसानी से। तो गाइस आज हमको लाइव प्रूफ करके बताया कि आपने पेज फेसबुक पेज पर फॉलो और मैसेज का बटन एक साथ कैसे लाते हैं। तो गाइस
अगर गाइस आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।